हेलो दोस्तों, The Ultimate India में आप सभी को अभिषेक सरकार का नमस्कार। तो दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ इंडिया के सबसे Oldest Brick Temple के बारे में, जो कि स्थित है west bengal के Bankura district के bishnupur टाउन में। जी हाँ दोस्तों, bishnupur टाउन में एक मंदिर है जिसका नाम है rasmancha। वो इंडिया का सबसे पुराना ब्रिक टेम्पल है। बांकुरा का इतिहास बहुत ही पुराना है। बांकुरा के राजा हुआ करते थे मल्ल डायनास्टी के राजा, और उन्होंने ही rasmancha को बनाया है। rasmancha को 1600 एडी में Mallabhum राजा हम्बीर मल्लदेव ने बनाया था। अगर आप rasmancha के मंदिर को ध्यान से देखेंगे तो ये तीन लेयर में बना हुआ है। सबसे ऊपर वाला जो लेयर है वो पिरामिडिकल स्ट्रक्चर है, आपको पिरामिड जैसा लगेगा। बीच वाला जो स्ट्रक्चर है, बीच वाला जो आर्किटेक्चर है वो बंगाली हट्स को दर्शाता है। और जो सबसे नीचे वाला जो लेयर है, जो कि स्क्वायर शेप का बना हुआ है, जो कि बेस है, वो इस्लामिक आर्किटेक्चर है। ये जो पूरा मंदिर है ये स्क्वायर शेप में बना हुआ है। इसका जो बेस है वो स्क्वायर शेप में बना हुआ है। इसका लेंथ और ब्रेड्थ है 24.5 meter और इसकी कुल मिला के हाइट है 12.5 meter. Mallabhum राजा ने rasmancha रास फेस्टिवल सेलिब्रेट करने के लिए मनाया था। ये माना जाता था कि जब भी रास फेस्टिवल, अ, bishnupur में सेलिब्रेट होता था तो जितने भी मंदिर है, जितने भी घरों में राधा कृष्ण की मूर्तियां होती थी, सब लोग वो मूर्तियां लेके rasmancha में आके रख देते थे। जितनी भी पूरे bishnupur में राधा कृष्ण की मूर्ति थी, सब उस समय रास फेस्टिवल में rasmancha में ही रखा जाता था और सब लोग यहाँ पे आके राधा कृष्ण की मूर्तियाँ देखते थे, उनकी पूजा करते थे और यहाँ पे रास फेस्टिवल सेलिब्रेट करते थे। ये जो फेस्टिवल है ये 1932 तक rasmancha में मनाया गया, पर उसके बाद दुर्गा टेम्पल के पास ये ग्राउंड है, अब वहाँ पे सेलिब्रेट होने लगा। अब ये एज अ टेम्पल के रूप में नहीं देखा जाता rasmancha को, अब ये एक, अ, टूरिस्ट अट्रैक्शन है, टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, जिसको कि A S I archaeological survey of India maintain करती है। दोस्तों, अगर आप कभी bishnupur जाते हैं, वैसे तो आपको ज़रूर जाना चाहिए क्योंकि एक से बढ़कर एक आर्किटेक्चर है वहाँ पे। हम लोग हर एक मंदिर के बारे में आपको बताएंगे, हर एक आर्किटेक्चर के बारे में लगातार अभी वीडियो बनाएंगे, ये सीरीज़ चलेगी। पर कभी भी आप जाए bishnupur तो rasmancha तो ज़रूर जाइएगा। इतना सुंदर दिखने में है, इतना शानदार लगता है और इंडिया का one of the unique architecture है, one of the unique temple है। ऐसा आर्किटेक्चर आपको पूरे इंडिया में कहीं नहीं दिखेगा और ये इंडिया का Oldest Brick Temple भी है। तो दोस्तों, bishnupur जाइए और bishnupur के जितने भी मंदिर हैं सब देखिए, सब एक यूनिक टेराकोटा आर्किटेक्चर है, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। और ऐसे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। जय हिंद।